हेलो फ्रेंड्स एंड आज की इस वीडियो के अंदर हम सीखने वाले हैं कन्वर्जन ऑफ पावर्स। आज हम negative power को Positive में और Positive को negative में कन्वर्ट करना सीखेंगे। सबसे पहले सीखते हैं नेगेटिव को Positive में कन्वर्ट करना। तो पहले हम एक नंबर ले लेते हैं sixteen raise to the power minus seven. सबसे पहले हम अपना नंबर नोट डाउन करेंगे। उसके बाद में हम क्या करेंगे, इसको इन्वर्स कर देंगे, इसको उल्टा कर देंगे, मतलब फ्रैक्शन में कर देंगे। One upon sixteen, minus seven नीचे गया, उसकी पोजीशन चेंज हो गई, तो वो नेगेटिव से हो गया Positive में कन्वर्ट। बहुत ही सिंपल सा फंडा है, इसके आगे आपको कुछ नहीं करना है, इसके आगे आप अपनी कैलकुलेशन कंटिन्यू कीजिए। एक और एग्जांपल ले लेते हैं, to the power minus five. क्या करेंगे हम, इसको ऑप्शन में कर देंगे एंड इन्वर्स कर देंगे। तो क्या हुआ, ट्वेंटी की पावर माइन प्लस फाइव हो गई, Positive हो गई, नेगेटिव से Positive हो गई, क्योंकि ऊपर से नीचे आया तो वो हो गया नेगेटिव टू Positive. अब हम सीख लेते हैं positive to negative conversion. So सबसे पहले हम नंबर लेते हैं eight raise to the power three. Okay, तो हम इसे भी उल्टा करेंगे तो पावर Positive से नेगेटिव में आ गई। सिंपल सा फंडा है, ऊपर से नीचे करना है एंड आपकी पावर चेंज, आपको बस फ्रैक्शन में लिखना है एंड सिंपल। देन हम एक और एग्जांपल ले लेते हैं hundred raise to the power eight. So इसको हमने उल्टा किया, hundred raise to the power minus eight. बहुत ही सिंपल था। अगर आपको ये सब कुछ समझ आ गया हो तो इस वीडियो को कीजिए लाइक, ताकि मुझे भी समझ आ जाए कि आपको सब कुछ समझ आ गया है। एंड और भी कुछ समझने के लिए चैनल को कीजिए subscribe. अगर ये सब कुछ समझ आ गया हो तो मिलते हैं अगली वीडियो में।